चले बात मुंगेली की कर लिते हैं जहां आज से आधार सेंटरों में आधार कार्ट बनाने सहित कई सेवाएं प्रभावित होने वाली हैं GPS All India आधार अपरेटर यूनियन अपनी 14 सूत्रिय मांगो को लेकर आज से अनिशत कालिन हर्ताल पर रहेंगे मुंगेली में भी इसका असर देखने को मिलेगा मुंगेली इकाई ने कलेक्टर को मुख्य मंतरी के नाम ग्यापन देकर हर्ताल पर जाने की जानकारी दी बता दें UIDAI भारतिय विशिष्ट पहचान पत्र के द्वारा DOE 1 और DOE 2 रिजेक्शन के चलते आधार ओपरेटर को एक साल में पाँच साल के लिए ID बन किया जा रहा है आपको बता दें कि जिलाध्यक्ष सद्दाम साहिल हुसेन ने का आए कि जब UIDAI को भारत में आधार कार बनवाने की जरूरत थी तो ओपरेटर बनवाकर काम करवाया अब काम से निकाल लिये जाने पर ओपरेटरों को अवशक रूप से निलंबित किया जा रहा है आधार यूनियन द्वारा हर्ताल में जाने से आधार सहित कई सेवाएं भी प्रभावित हो जाएंगी जिसका खामियाजा आम जनु को भुगत ना पड़ सकता है जो 36 गड़ आधार यूनियन है उच्छा 14 सुत्री मांग को लेकर हम यहां ग्यापन देने आएं जिसमें प्रमुख मांग हमारा यह है कि जो इन हाउस मॉडल लागू किया जा रहा है उसमें पूरा जो आधार आपरेटर है वो लोग का रोजगार छिनने का बिरोजगार हो का डर है इसलिए हम ग्यापन देने आएं यहां पर करें